What's up guys, I am AP, I hope you are doing well. Exercise 11.4 का क्वेश्चन नंबर वन से लेके हमने एट तक कर लिया है। इस लेक्चर में हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन में कुल क्वेश्चन जो है वो चार क्वेश्चन है, एक एक करके हम लोग देखेंगे। तो पहले क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। The adjoining figures represent a rectangular lawn with a circular flower bed in the middle. एक जो ये, ये फिगर जो दिए गए हैं, जो संलग्न, एडजॉइनिंग का मतलब संलग्न मतलब कि लगा हुआ, जो फिगर जो दिया हुआ है इसमें एक ये रेक्टेंगुलर लॉन है, ठीक है, उसके बीचों बीच एक सर्कुलर क्या है, फ्लावर बेड है। तो हमें पहले क्वेश्चन में हमें पता करना है कि find the area of whole land, ये पूरे लैंड का एरिया पता करना है। तो आप सोचोगे इसका भी एरिया निकाल लेते हैं और इसका भी एरिया निकाल लेते हैं, तो ऐसे गलती आप मत करना, क्योंकि इसी लॉन के अंदर ही तो ये फ्लावर बेड है ना। तो बस हमें एक लॉन का एरिया निकाल लेते हैं, ये जो सर्कुलर लॉन है इसका एरिया निकाल लेंगे तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व हो जाएगा। तो ये जो लॉन है वो किस, किस फिगर का है, तो बोले हुए सर रेक्टेंगुलर है, तो एरिया पूछ रहा है, एरिया ऑफ होल लैंड, तो area of whole land equal to क्या होगा, क्योंकि रेक्टेंगुलर है तो लेंथ इंटू ब्रेथ होगा। क्या होगा, लेंथ इंटू लंबाई इंटू चौड़ाई। लंबाई कितनी दी गई है, दस मीटर दी हुई है, तो दस मीटर लिख दिया लंबाई के बदले। चौड़ाई कितनी दी गई है, पाँच मीटर दी गई है, तो पाँच मीटर लिए चौड़ाई के बदले। दस पचे पचास मीटर स्क्वायर हो गया इसका आंसर, पहले वाले का, पहले वाले का आंसर हो गया पचास मीटर। नोट कर लीजिए, चलिए नोट कर लिए, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो समझ गए होंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं अब हम लोग। क्वेश्चन नंबर बोल रहा है दो में, the area of the flower bed. ये जो फ्लावर बेड है, क्योंकि फ्लावर बेड क्या है, सर्कुलर है, तो कौन सा फार्मूला लगेगा दो नंबर क्वेश्चन में, तो area of flower bed equal to क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. क्या होगा, पाई आर स्क्वायर होगा, ठीक है, क्योंकि ये सर्कुलर फ्लावर बेड है, यहाँ लिखा हुआ है। पाई की value twenty two by seven हमने लिया, आर कितना दिया है यहाँ पे, रेडियस टू मीटर दिया था, टू इंटू टू कर लिया, तो चौ बाईस में चौवालीस में अट्ठासी, एटी एट बाई सेवन। इसको आप जब डिवाइड दीजिएगा, चलो डिवाइड दे देते हैं हम लोग, eighty eight by seven centimetre square हो गया। इसको डिवाइड, क्योंकि ये देखिए यह एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, कहीं भी आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दिखे तो उसको प्रॉपर में चेंज कीजिए, या फिर आप डेसिमल में कर सकते हो। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का क्या होता है, जो ऊपर वाला जो अंश होता है वो हर से बड़ा होता है, तो हमें हमेशा जो ये डिनोमिनेटर है वो हमेशा बड़ा होना चाहिए। डिनोमिनेटर हो गया, ये डिनोमिनेटर हो गया, तो डिनोमिनेटर हमेशा बड़ा होगा तो वो प्रॉपर फ्रैक्शन होगा। तो प्रॉपर फ्रैक्शन में हमें इसे चेंज करना है, तो सेवन में एटी एट से डिवाइड दिए तो कितना हो जाएगा बताइए आप लोग। सेवन में जब आप एटी एट से डिवाइड देंगे तो सेवन वन जा सेवन, ये हो गया अट्ठारह, ये हो गया चौदह, सात दूनी के चौदह, तो बारह पूर्णांक चार बटा सात, तो twelve integers four by seven centimetre square. ये क्या हो गया, इस फ्लावर बेड का एरिया हो गया। ये क्या है, मिक्स्ड फ्रैक्शन है। क्या बोलते हैं इसको, मिश्रित भिन्न बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो भी सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं हम। नॉन क्वेश्चन नंबर नाइन का थ्री पार्ट है। The area of the lawn excluding the area of the flower bed. ये देखिए, सॉरी, ये पूरा लॉन है, ये इसको बीचों बीच फ्लावर बेड है। तो जो मैं सेट कर रहा हूँ ब्लू कलर से, उसका हमें एरिया निकालना है। ये जो सेट कर रहा हूँ ना मैं, सर्कुलर फ्लावर बेड को छोड़ के हमें एरिया निकालना है। तो क्या करेंगे, तो ये देखिए आप लिखिएगा ये वाला, the area of the lawn excluding the flower bed is equal to, लिखिएगा area of rectangle minus area of circle. जो आपने क्वेश्चन नंबर वन में निकाला था, क्वेश्चन नंबर दो में आंसर निकाला था, पहले वाला आंसर को दूसरे वाला आंसर के साथ निकाल दीजिएगा, घटा दीजिएगा, क्योंकि माइनस का साइन है, तो वो तीसरे वाले का आंसर आ जाएगा। ठीक है, मुझे थोड़ा याद नहीं आ रहा है कि क्या, मतलब कि इसका तो मैंने निकाला था पचास, पचास मीटर स्क्वायर निकला था, इसका निकला था शायद कितना, बारह पूर्णांक चार बटा सात निकला था, बारह पूर्णांक चार बटा सात। ठीक है, इसमें से ये घटा दीजिएगा, आपको तो फ्रैक्शंस का घटाव तो आता ही है, इतना निकाल के आप आंसर निकाल लिया। तीन नंबर क्वेश्चन का, तो देखिए क्योंकि हमें शेडेड एरिया का निकालना था ना, तो बड़े वाले में से हम छोटे वाला का एरिया घटा दिया तो हमें निकल गया एरिया उसका। क्वेश्चन नंबर थ्री भी हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। The circumference of the flower bed, ये circumference, circumference of a circle क्या होता है, सरकम, चौथा नंबर क्वेश्चन का क्या फॉर्मूला है, circumference of circle equal to two pi r होता है। क्या होता है, two pi r, two pi की value twenty two by seven होती है, या फिर दशमलव वन फोर आप लिख सकते हो। आर कितना है, दो है, तो सेम टू सेम उसका जो एरिया जितना निकल रहा है उतना ही सरकमफेरेंस में निकल रहा है। लेकिन एक बार ध्यान में रखिएगा, इसका जो आंसर आएगा वो मीटर में आएगा, जो एरिया का आंसर आया था किसमें आया था, मीटर स्क्वायर में आया था। तो एटी एट बाई सेवन ये भी आया था, बारह सत चौरासी, बारह पूर्णांक सात चार बटा सात मीटर सिर्फ इसका सरकमफेरेंस हो गया। सरकमफेरेंस और एरिया तो आपको पता ही होगा किसको बोलते हैं, ज़्यादा डाउट होगा नहीं। ये हो गया सरकमफेरेंस, जैसे ये सर्किल हो गया, सॉरी ये जो सर्किल हो गया, ये तो सेंटर हो गया, ये हो गया रेडियस हो गया, ये डायमीटर हो गया, ये हो गया सरकमफेरेंस, और जो अंदर का जो ये सेलेक्ट कर रहा हूँ ये हो गया सर्कल का एरिया हो गया। समझ गए। तो क्वेश्चन नंबर नाइन भी हमारे यहाँ पर कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन बच गया है। उसके बाद हम लोग इस पूरे चैप्टर को एक बार रिवाइज कर लेंगे, क्या क्या हमने पढ़ा था, कौन से फार्मूलेज होते हैं, ये सब हम लोग देखेंगे। चलिए अगले लेक्चर में हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन को करेंगे। Thank you, thank you so much, bye bye.